दोस्तों नमस्कार, मुझे सब्सक्राइब करें और मेरे साथ बने रहें। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं सांसारिक रिश्ते। हम जिस परिवेश में रहते हैं, पर्यावरण में रहते हैं, ये पृथ्वी में कहीं ना कहीं समाज के बीच में रहते हैं, ये सांसारिक रिश्ते कहलाते हैं। तो सांसारिक रिश्ते से हमारा क्या संबंध होता है, सांसारिक रिश्ते के बारे में थोड़ा मैं आपको बताना चाहूँगा। सांसारिक रिश्ते क्षणिक के साथ साथ पूर्णता ना होना, यह संसार कुछ न कुछ कमियां निकालता ही रहता है, इसलिए रिश्ता तो एक का ही होना चाहिए, वह है श्री कृष्ण, जो कि जन्म जन्मांतरों तक यह रिश्ता खत्म नहीं होता। इस पृथ्वी पर सुख और दुख यहाँ के पर्यावरण में समाहित हैं, जिसका प्रभाव यहाँ के हर जीव को ऑटोमेटिक होता है। मन का रिश्ता ही मन का रिश्ता ही सफल होता है और इसका अर्थ आने जाने से नहीं कहा जा सकता, मन की शुद्धि से है। यदि रिश्ते सफल होते तो दक्ष के यज्ञ में सती अपना परित्याग क्यों करती? यदि रिश्ते यदि रिश्ते सफल होते तो दक्ष के यज्ञ में सती जो है अपना परित्याग क्यों करती? इसलिए मैं जो है आपको सांसारिक रिश्ते के बारे में बताया था। जब नारद जी भी इसी पृथ्वी के इसी ग्रंथ से मैं बात कर रहा हूँ, साहित्यिक ग्रंथ है और जो धार्मिक ग्रंथ है उनकी ही बात कर रहा हूँ। जब माता सीता का स्वयंवर हो रहा था उस समय नारद जी भी स्वयंवर में सम्मिलित होना चाह रहे थे, लेकिन उनका मुख जो है बंदर का हो गया था। फिर श्री राम जी बोले कि आप अपनी मुख को थोड़ा आईने में देखिए, तो जब वो आईने में अपने मुख को देखे तो उन्होंने वो समझ गए कि ये श्री हरि विष्णु की एक लीला है, इसलिए वो भी कुछ है श्राप दे दिए थे। ऐसा करके ये इसकी कहानी है। तो यह जो सांसारिक रिश्ते हैं, संसार में जो भगवान लीलाएं करते हैं, ये सांसारिक रिश्ते भी क्षणिक हैं, लीला हैं, लेकिन सांसारिक रिश्ते हमेशा नहीं बने रहते। यही अटल सत्य है, इसको ही हमें मानना चाहिए और इसको ही ध्यान में रखना चाहिए। हो गए दोस्तों, नमस्ते, सब्सक्राइब।